Audio Jungle.
सब्सक्राइब करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
kushinagar airport पर चल रहे निर्माण कार्य का शुक्रवार की शाम निरीक्षण करने पहुंचे जिलाधिकारी डॉक्टर अनिल कुमार सह ने कार्य की धीमी प्रगति के प्रति नाराजगी जताई। निर्माण कंपनी राइट्स इंडिया कंपनी के अधिकारियों को तलब कर डीएम ने कार्य में तेजी लाकर दो माह के अंदर पूर्ण करने का सख्त निर्देश दिया तो एसडीएम एसपी शुक्ल को प्रतिदिन निगरानी करने का आदेश दिया। हवाई पट्टी पर शाम लगभग पाँच बजे पहुंचे डीएम ने निर्माण कंपनी के अधिकारियों से पूछा कि बुधवार पूर्णिमा के अवसर पर यहां से उड़ान शुरू होने की संभावित तिथि निर्धारित थी, बावजूद इसके एटीएस व फायर ब्रिगेड की बिल्डिंग एवं अन्य निर्माण कार्य में शिथिलता क्यों बरती गई, इसका अधिकारी कोई सटीक जवाब नहीं दे सके। कंपनी के अधिकारियों ने बताया कि बनने वाला एटीएस बिल्डिंग जमीन के नीचे 10 मीटर और जमीन से ऊपर 26 मीटर ऊंचा होगा। यह छह फ्लोर का बनेगा। डीएम ने बताया कि यहां से उड़ान शुरू कराने को लेकर केंद्र व प्रदेश दोनों सरकारें गंभीर हैं। प्रतिदिन कार्य की प्रगति रिपोर्ट शासन से मांगी जा रही है। संभावना है कि शीघ्र ही उड़ान शुरू होने की तिथि भी निर्धारित कर दी जाएगी। ऐसे में निर्माण कार्य के प्रति शिथिलता बर्दाश्त नहीं की जाएगी। डीएम ने हेड से टेल तक भ्रमण कर एक एक बदुओं की जानकारी प्राप्त की तो चल रहे निर्माण कार्य को अपने मोबाइल के कैमरे में कैद किया। इस अवसर पर सीओ ओमपाल सह, अभियंता सूरज श्रीवास्तव, थाना अध्यक्ष विनय पाठक, लेखपाल ब्रजेश मणि त्रिपाठी आदि उपस्थित रहे।